सलाम वालेकूं कैसे हैं आप सब आज बैटी हो अपने गाउं में उपर अपने घर में तो देखें किता प्यारासा नजारा है तीचे देखें चोटे से फवारे से पानी जा रहा है बहुत ही प्यारा है मेरा गाउं देखते रहें मेरा विलॉग यह वारा यह पीछे घर है हमारा मैं घर महीं हूं टैरेस पर और सुब्भा का टाइम है अच्छा सा मौसम हो रहा है यह देखें सब तरफ अब मैं थोड़ी से आपको सेर कराती हूं अपने गाउं की तो आईए देखिए कुटा कांग जा कुटा हमाएं साथ साथ आया है टाइगर नामिस का यह देखें पानी कैसे आ रहा है इतना अच्छा लग रहा है यह मैं घर पे आ गई हूँ अब घर के टैरेस पे हूँ शाम का टाइम हो रहा है और हवा इतनी अच्छी थी कि अंदर बैठा ही नहीं जा रहा था फिर मैंने इसलिए इदर टैरेस पे गूमना फिर ना शुरू कर दिया वाक शुरू कर दी जाहरे इतने काम नहीं करने होते गाउं में बहुते कम काम करना होता है कुछ भी नहीं तो बस थोड़ा सा वाक जरूरी रहता है फिर इदर क्या बैठ बैठ कर भी बोर होई जाते हैं और नजारे तो फिर इतने अच्छे होता हैं कुदरती कि बस आप सब को पता ही होगा इसके बाद तो बस कभी जानवरों होता है जाहर है यह देखिए गाए इतनी अच्छी थी माशाल्ला से और इसके लावा फिर मैं आगई सेव के दरत के पास सेव लगे वे थे इदर मुझसे रहा ही नहीं गया मैंने कहा कि मैं सेव लेकर आती हूं और जल्दी जल्दी से मैंने यहां से सेव तोड़े और भी थोड़े से समझ लें छोटे थे अभी बड़े होना था और यह भी फिर भी अच्छे थे टेस्टी थे फिर मैंने खा कर देख लिया इतने अच्छे ताज़ा एकदम अपने सामने लिये हुए ना ही गंदे ना ही मक्यों वाले कोई भी ऐसी चीज नहीं बहुत ही अच्छे जी चावल बना रही हूं आकर यह लकडियां जलानी होती है इसमें जैसे अब मैं लकडियां लगा के इसमें चावल बनाऊंगी इस पर ही डिशिस बनती है और गैस भी होती है साथ में दोनों चीज़ें इस्तिमाल की जाती हैं यहां पर मुझे शौक है जरसा यह वाला और इसी ही अच्छे से विलोग और लाती रहूंगी तो रहिए मेरे साथ और देखते रहिए और अब मुझे इचाज़त दीजिए अल्ला हाफिज